Hello everyone, welcome to class number 69 of the chapter PROGRAMMING USING C. तो आज हम पढ़ेंगे और एक तरह के टॉपिक के बारे में। तो आज का हमारा टॉपिक है Types of functions. तो लास्ट क्लास में हमने फंक्शन के बारे में पढ़ा था कि फंक्शन क्या है, फंक्शन को हम प्रोग्राम में क्यों यूज करते हैं, फंक्शन के अलग-अलग एस्पेक्ट्स के बारे में भी हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। तो आज हम पढ़ेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ फंक्शन के बारे में कि जितने भी तरह के फंक्शंस हम हमारे सी प्रोग्राम में यूज करते हैं उनको मेनली कितने टाइप्स में डिवाइड किया गया है। सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हम जितने भी तरह के फंक्शंस यूज करते हैं उसको मेनली दो टाइप्स में या फिर दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक टाइप है Library function और एक टाइप है User-defined function. ओके, सो जबकि हमने जाना यहाँ पे कि फंक्शन, जितने भी फंक्शंस हम सी प्रोग्रामिंग में यूज करते हैं उसको डिवाइड किया गया है दो टाइप्स में। एक टाइप है Library function और एक टाइप है User-defined functions. सो किस तरह के फंक्शंस को हम Library functions बोलते हैं? जैसे कि हमने लास्ट कुछ क्लासेस में इतने सारे जो हमने अभी तक सी प्रोग्रामिंग प्रैक्टिस किए हैं, सी प्रोग्राम हमने प्रैक्टिस किया है, वहां पे हम कुछ फंक्शंस यूज करते हैं, जैसे कि printf function, scanf function, CLR SCR function, getch function. तो ये जो सारे फंक्शंस यूज करते हैं, ये सारे फंक्शंस एक एक तरह के Library functions हैं। तो इस तरह के फंक्शंस को हम Library functions क्यों बोलते हैं? जिस तरह के फंक्शंस हेडर फाइल्स में डिक्लेयर किए गए होते हैं उस तरह के फंक्शंस को हम बोलते हैं Library functions. हेडर फाइल्स में डिक्लेयर किए गए होते हैं मतलब क्या कि जैसे कि हम जैसे कि हम अगर कोई भी प्रोग्राम करते हैं, उस प्रोग्राम में अगर हम कुछ भी value as a output print करना चाहते हैं या फिर यूजर से कोई वैल्यू अगर एज ए इनपुट लेना चाहते हैं तो उसके लिए हमें प्रिंटफ फंक्शन, स्कैनएफ फंक्शन चाहिए। तो ये प्रिंटफ फंक्शन, स्कैनएफ फंक्शन हमें कौन, कौन सा हेडर फाइल प्रोवाइड करता है? stdio। तो ये stdio हेडर फाइल हमें क्या करता है? प्रोवाइड करता है कुछ प्री डिफाइंड फंक्शंस। वैसे ही कोनियो हेडर फाइल भी हमें प्रोवाइड करता है कुछ प्री डिफाइंड फंक्शंस। ऐसे और भी बहुत सारे हेडर फाइल्स हैं। तो ये हेडर फाइल्स हमें जो कुछ प्री डिफाइंड फंक्शंस प्रोवाइड करते हैं, जिन फंक्शंस को हम हमारे प्रोग्राम में यूज करते हैं, उस तरह के फंक्शंस को हम बोलते हैं Library functions. ओके, तो पता चल गया Library functions हम किस तरह के फंक्शंस को बोलते हैं। उसके बाद आते हैं और एक तरह के फंक्शन के बारे में जिसका नाम है User-defined functions. इसके नाम से आपको क्या लग रहा है, ये किस तरह के फंक्शंस होंगे? जिस तरह के फंक्शंस को यूजर या फिर प्रोग्रामर अपने प्रोग्राम के अंदर अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से डिक्लेयर करता है या फिर क्रिएट करता है, उस तरह के फंक्शन को बोलते हैं User-defined function. The functions which are declared और which are created by the users और by the programmer during the time of programming. Programming करते वक्त प्रोग्रामर उस प्रोग्राम के अंदर अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर कोई फंक्शन अपने से खुद से क्रिएट करता है उस तरह के फंक्शंस को हम बोलते हैं User-defined functions. ओके, तो यहाँ से हमें इतना पता चला कि हम जितने भी तरह के फंक्शंस को यूज करते हैं उसको दो टाइप में डिवाइड किया गया है। एक टाइप है Library functions. Library function हम किस तरह के फंक्शंस को बोलते हैं? जिस तरह का फंक्शन ऑलरेडी पहले से डिक्लेयर किया गया है, ऑलरेडी पहले से उसका फंक्शन, उसका टास्क डिफाइन किया गया है, सिर्फ हम उसको यूज करते हैं जब भी हमें जरूरत पड़ता है उस फंक्शन को यूज करने की। तो और User-defined function, जिस तरह के फंक्शन को प्रोग्रामर खुद बनाता है अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से और खुद ही उसके अंदर डिफाइन करता है कि वो फंक्शन किस तरह का टास्क, किस तरह का ऑपरेशन परफॉर्म करेगा। ओके, ये हो गए आपके दो तरह के functions. So first type of function हमारा क्या था? Library functions. तो किस तरह के फंक्शंस को हम Library functions बोलते हैं? The functions which are declared in the C header files. C program में हम जो different type of header files use करते हैं, लिंक सेक्शन में जो different type of header files को हम हमारे प्रोग्राम में लिंक करते हैं, उन हेडर फाइल्स में हमें जो different type of functions declare करके प्रोवाइड किया गया है यूज करने के लिए, उन सारे फंक्शंस को हम बोलते हैं Library functions. सिंपल टर्म में अगर बोलें, प्री डिफाइंड फंक्शंस जो कि हमें बिल्ट इन फंक्शंस, जो फंक्शन की पहले से डिक्लेयर किया गया है, किस फंक्शन का काम किया, मतलब किस फंक्शन को हम किस काम के लिए यूज कर सकते हैं, उसका डेफिनेशन अगर पहले से ही उसको प्रोवाइड किया गया है, उस तरह के फंक्शंस को, प्री डिफाइंड फंक्शंस को हम बोलते हैं Library functions. जैसे कि scanf function, printf function, gets function, CLR SCR function, getch function, ये सारे फंक्शंस के टास्क ऑलरेडी पहले से डिक्लेयर किए गए हैं हेडर फाइल्स के अंदर। तो ये सारे फंक्शंस को हम क्या करते हैं, हमारे प्रोग्राम के अंदर रिक्वायरमेंट के हिसाब से डायरेक्टली यूज करते हैं। इस तरह के फंक्शन को हमें प्रोग्राम में ना ही डिक्लेयर करना पड़ता है, ना ही खुद से डिफाइन करना पड़ता है। हम डायरेक्टली इस फंक्शंस को क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली हम हेडर फाइल से लाके यूज कर सकते हैं हमारे प्रोग्राम के अंदर। ओके, तो इस तरह के फंक्शंस को हम बोलते हैं Library functions. आते हैं और एक तरह के फंक्शन के बारे में, जिस तरह के फंक्शंस को हम बोलते हैं User-defined functions. सो किस तरह के फंक्शंस को हम User-defined functions बोलते हैं? सिंपल टर्म में अगर बोलें, जिस तरह के फंक्शंस को यूजर या फिर प्रोग्रामर खुद क्रिएट करता है, उस तरह के फंक्शंस को हम बोलते हैं User-defined functions. The functions which are created by the C programmer. तो अगर आप एक सी प्रोग्राम लिखते हो तो आप हो गए सी प्रोग्रामर। तो आप अगर एक सी प्रोग्राम लिख रहे हो तो उस सी प्रोग्राम के अंदर आप, अगर आप अपने खुद से एक फंक्शन क्रिएट करते हो तो उस तरह के फंक्शंस को हम बोलेंगे क्या, User-defined functions. ओके, समझ आ गया किस तरह के फंक्शंस को हम User-defined functions बोलते हैं। तो User-defined functions हमें प्रोग्राम में क्यों जरूरत पड़ती है, फंक्शंस को हम प्रोग्राम में क्यों यूज करते हैं? To make our program easier, हमारे प्रोग्राम को आसान बनाने के लिए। तो सपोज एक बहुत ही लार्ज प्रोग्राम है, जिस प्रोग्राम के अंदर हम more than one task perform कर रहे हैं।
तो अगर हम हर एक टास्क को अलग अलग ग्रुप करके रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो उसको हम अलग अलग ब्लॉक करके अलग अलग ग्रुप करके रिप्रेजेंट कर सकते हैं, एक नाम प्रोवाइड करके, जिस नाम को हम बोलते हैं फंक्शन। तो फंक्शन को हम क्यों यूज करते हैं? To make our program easier और to reduce the complexity of a big program. एक लार्ज प्रोग्राम की जो कॉम्प्लेक्सिटी है, एक लार्ज प्रोग्राम को अगर हम मेन फंक्शन के अंदर डायरेक्टली लिखेंगे तो ज्यादा कॉम्प्लेक्स, ज्यादा मतलब कॉम्प्लिकेटेड लगेगा। तो उस कॉम्प्लेक्स प्रोग्राम को इजियर बनाने के लिए हम यूज करते हैं फंक्शन को। ओके, तो जैसे कि लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था कि फंक्शन के तीन एस्पेक्ट्स होते हैं। तो जबकि User-defined functions हम खुद खुद क्रिएट करते हैं, तो User-defined function हम क्रिएट करते वक्त इन तीनों एस्पेक्ट्स को हमारे प्रोग्राम के अंदर यूज करते हैं। ओके, क्या क्या है तीनों aspects? Function declaration, function definition, function call. मतलब जब भी हम कोई User-defined function हमारे प्रोग्राम के अंदर क्रिएट करते हैं तो उसको फर्स्ट हमें डिक्लेयर करना होता है ग्लोबल डिक्लेरेशन सेक्शन में। डिक्लेयर करने के बाद, डिक्लेयर हम क्यों करते हैं? कंपाइलर को उस फंक्शन के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए हम उसको डिक्लेयर करते हैं। डिक्लेयर करने के बाद फिर हम उसको डिफाइन करते हैं कि उस पर्टिकुलर फंक्शन को यूज करके हम किस तरह का टास्क परफॉर्म करना चाहते हैं। जिस तरह का टास्क परफॉर्म करना चाहते हैं उसके लिए जो स्टेटमेंट हमें चाहिए, उसके लिए जो कोड चाहिए, उस कोड को हम डिफाइन करते हैं उस पर्टिकुलर फंक्शन के अंदर फंक्शन डेफिनेशन एस्पेक्ट में या फिर फंक्शन डेफिनेशन सेक्शन में। उसके बाद उसको डिफाइन करने के बाद उस पर्टिकुलर फंक्शन को यूज करके हम उस स्पेसिफिक टास्क को हमारे प्रोग्राम में जहां परफॉर्म करना चाहते हैं वहां पे हम क्या कर सकते हैं, उस पर्टिकुलर फंक्शन का नाम यूज करके उस फंक्शन को वहां से हम कॉल कर सकते हैं, जिसकी वजह से वो फंक्शन वहां पे कॉल होने से क्या होगा, उस पर्टिकुलर फंक्शन को वो एग्जीक्यूट करके वो टास्क परफॉर्म करेगा जिस तरह का टास्क हम उस फंक्शन को यूज करके परफॉर्म करना चाहते हैं। ओके, तो समझ आ गया फंक्शन के बारे में, डिफरेंट Types of functions के बारे में आज हमने डिस्कस किया कि हम Library function किस तरह के फंक्शंस को बोलते हैं, User-defined functions किस तरह के फंक्शंस को बोलते हैं। तो नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे फिर ऐसे और कुछ टॉपिक्स के बारे में। आज के लिए इतना ही, thank you.